Hey guys, welcome to PM Paathshaala. Guys, आज हम लेकर आए हैं international relations. होपफुली आपने पॉलिटी एंड गवर्नेंस को अच्छे से रिवाइज कर लिया होगा। October 2023 की vision IAS की Monthly Magazine से आज हम पढ़ेंगे इसराइल एंड हमास वॉर के बारे में। गाइस, बहुत ज़्यादा न्यूज़ में रही तो इससे रिलेटेड हमें पता भी होना चाहिए कि क्या था, ऐसा क्या हुआ कि इसराइल ने हमास पर अटैक किया, क्या इससे जुड़ी चीज़ें हैं वो हम जानते हैं आज के इस टॉपिक के थ्रू। देखो, इसराइल ने वॉर हमास मिलिटेंट को डिक्लेयर करा, ठीक है। हमास एक तरह का ग्रुप है, आप कह सकते हैं मिलिटेंट ग्रुप है। अच्छा, इस अटैक को करने के लिए उन्होंने एक ऑपरेशन को चुना जिस ऑपरेशन का नाम था तूफान अल अक्सा। अल अक्सा फ्लड भी बोलते हैं इसको, ठीक है। अब ऑपरेशन तूफान अल अक्सा जो टर्म है ये कोइंसाइड की गई थी विद साबत, जो कि एक ज्यूइश डे होता है वर्शिप एंड रेस्ट का। हमास ने 5000 रॉकेट्स में जस्ट 20 मिनट्स बेसिकली इन्होंने बहुत सारे अपने आयरन डोम डिफेंस सिस्टम के मदद से इस कैपेबिलिटीज़ के थ्रू फायर किए 5000 रॉकेट्स हमास ने किया पहले। और ये ऑपरेशन देखो सिंस 2011 से ही चल रहा है, आयरन डोम वाला, ठीक है। Short range air defence system है ये इसराइल का आयरन डोम। याद रखना, ये भी पेपर में आ सकता है कि आयरन डोम रिलेटेड टर्म कौन सी है, तो कहीं आप और कुछ ना मिसअंडरस्टैंड कर जाओ उसको, तो याद रखना एक तरह का short range air defence system है इसराइल का। 70 किलोमीटर इसकी रेंज है, डिटेक्ट कर सकता है, इंटरसेप्ट कर सकता है मिसाइल्स को, रॉकेट्स को, आपके यूएवीज को, जो आपके अनमैन्ड एरियल व्हीकल्स होते हैं ना, उसमें आप उसको डिटेक्ट कर सकते हो। इसके अंदर ये कैपेबिलिटी होती है किसमें, आयरन डोम में। इस रिस्पॉन्स में अब आपने इसराइल ने क्या करा, iron operation iron swords against Hamas को लॉन्च किया गाजा स्ट्रिप पे, ठीक है। इस वॉर को चलते हुए इंडिया ने भी एक एमरजेंसी वॉर, यहाँ के सिटीजन्स को बचाना था, हमारे सिटीजन्स भी वहाँ पर थे, इवैक्यूएट करना था, तो उसके लिए हमने जो ऑपरेशन चलाया, आपने देखा होगा मैंने बीच में एक क्वेश्चन भी डाला था ऑपरेशन अजय करके, तो वहाँ से आपको एक आंसर भी मिल रहा है कि वहाँ से हम इसराइल के जो सिटीजन्स थे, हमारे जो बंदे थे या उनको भी जो दिक्कतें थी उसे इवैक्यूएट करके लेकर आए थे, ठीक है। ये तो आपका फैक्चुअल डेटा रहा। अब आप समझो हमास के बारे में सारी कहानी। देखो, हमास एक तरह का इस्लामिक रेजिस्टेंट मूवमेंट है जो कि 1987 में हुआ था, जब पहला इंतिफाद हुआ था। इंतिफाद का मतलब होता है गाइस, जो पैलेस्टीनियंस होते हैं ना, उनके लिए ये बेसिकली था, जो उन्होंने वॉर बेसिकली देखी इतनी सारी, तो उनको बचाने के लिए इंतिफाद का इस्तेमाल, टर्म का इस्तेमाल किया जाता है। जो पैलेस्टीनियंस की अपराइजिंग थी ना आपकी इजरायली ऑक्यूपेशन में वेस्ट बैंक और गाजा स्ट्रिप में, और ये पहला इंतिफाद 1987 से 1993 तक चला था, फिर सेकेंड 2000 में हुआ था। अच्छा, अब यहाँ पर ये कह रहा है कि it has been de facto authority in Gaza.
डी फैक्टो का मतलब है कि कोई चीज़ लीगली नहीं है बट वो फिर भी एग्जिस्ट कर रही है, इसका मतलब होता है डी फैक्टो का। गाजा में है ये और इसराइल ने इसको 2005 में इस टेरिटरी को विड्रू भी कर लिया था। It refuses to recognise Israel, refuse करती है ये जो पूरा टेरिटरी है इसराइल की, वहाँ पे रिकॉग्निशन नहीं मानती है। कमिटेड है कि ए आर्म्ड रेजिस्टेंस होना ही चाहिए यहाँ पर, और यहाँ पे क्या क्रिएट होना चाहिए गाजा के स्ट्रिप पे, गाजा वेस्ट बैंक और वेस्ट जेरूसलम में, यहाँ पर वो मानते हैं, हमास मानता है कि यहाँ पर Islamic Palestinian state and Israel's peace place होना चाहिए। ठीक है। अच्छा, इसमें यूएस है, ईयू है आपका, इसराइल है, सारे के सारों ने यहाँ पर डिक्लेयर कर दिया हमास टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन। हमास को क्या बोला कि ये तो एक टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन होती जा रही है, यूएस और यूरोपियन यूनियन, ईयू इसका फुल फॉर्म है, इसराइल। अच्छा, अब समझो बैकग्राउंड क्या है इस पूरे कॉन्फ्लिक्ट का। तो बैकग्राउंड है इसराइल पैलेस्टीनियन कॉन्फ्लिक्ट का कि इसका लेटेस्ट जो वॉर हुई उसका रूट कहीं से 75 साल पहले से भी चल रहा है, क्योंकि जो पैलेस्टीनियंस थे वो इसे क्लेम करते हैं कि ये तो भाई जो हमारा ये पूरा एरिया है तो हमारा होमलैंड है। पैलेस्टीनियन मतलब अरब्स हैं, इसराइल्स मतलब ज्यूज हैं। इनकी लड़ाई जो है वो बेसिकली जॉर्डन रिवर और बेसिकली जो मेडिटेरेनियन वाले सी के जो टेरिटरीज अराउंड है उसके आसपास की टेरिटरीज पे लड़ाई है। सेंट्रल कॉन्फ्लिक्ट आपको देखने को मिलेगा जो है वो सिटी ऑफ जेरूसलेम से रिलेटेड है, यानी कि यहाँ पर ये क्यों इतना ज़्यादा कॉन्फ्लिक्ट को समझते हैं, क्यों समझते हैं, क्योंकि जुदिज्म, इस्लाम और क्रिश्चियनिटी तीनों रिलीजन्स के लिए ही ये प्लेस जो है जेरूसलेम, यरूशलेम बेसिकली, यरूशलेम एक बहुत इंपॉर्टेंट प्लेस है, इमेंस सिग्निफिकेंस रखता है। थ्री मेजर अब्राहमिक रिलीजन में माना जाता है। और याद रखो क्यों इस यरूशलेम को इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंस दी जा रही है, तो अल अक्सा मॉस्क है यहाँ पर, क्योंकि थर्ड होलीस्ट इस्लामिक साइट है ये, और ये माना जाता है कि प्रॉफिट मोहम्मद भी यहीं से उनको हेवन प्राप्त हुआ था। फिर वेस्टर्न वॉल है, होलीस्ट ज्यूइश साइट है, यहाँ पर वो मानते हैं कि एक सीक्रेट कंपाउंड था ज्यूश का, टेम्पल माउंट कहा जाता है उसको, तो ये सारी चीज़ें थी। अच्छा, चर्च जो है यहाँ पर वो मानते हैं कि होली उनका स्पेल्चर है, यानी कि वो मानते हैं कि जो ज्यूश, ये जो जीसस थे, जो है ना, जीसस जो भगवान गॉड माना जाते हैं, प्रॉफिट माने जाते हैं, मैसेंजर माने जाते हैं, है ना, तो क्रूसीफाइड किए गए थे, यहीं पर उनको कील से गाड़ा, कील से ठोक ठोक के मारा गया था, तो ये उस जगह को इसलिए वो मानते हैं, उनका ये बिलीफ है। तो यानी तीनों के अपने अपने रिलीजियस बिलीफ होने की वजह से ये प्लेस सभी के लिए क्या है गाइज, बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। अब इस जो वॉर सारी की सारी जो चल रही है, ये इसका पॉसिबल इम्पैक्ट क्या पड़ रहा है, इन सभी फैक्टर्स का क्या इम्पैक्ट है करंट वॉर में। तो सबसे पहली बात है centrality to the Palestinian cause, यानी कि बहुत सारे जो अरब कंट्रीज़ हैं वो अपने टाइज जो हैं नॉर्मल करते जा रहे हैं इसराइल के साथ।
अगर आपको याद हो, एक अब्राहम अकॉर्ड था जिसमें क्या किया गया, बहुत सारे लोगों ने बोला कि भाई Palestinians cause take a back seat उनको ले लेनी चाहिए और उनको ज़्यादा लड़ाई झगड़ों में नहीं फंसना चाहिए, अरब इसराइल। उसके बाद रिसेंट कॉन्फ्लिक्ट जो आया उन्होंने रीअफर्म करा कि पैलेस्टीनियंस कॉज वाइटल पीस, वो स्टेबिलिटी उस रीजन में लेकर आए। फिर अपने आप में जो इसराइल और पैलेस्टीनियन का रिलेशनशिप अगर आप देखो तो पीस नेगोशिएशंस पहले भी हुई हैं, करंट कॉन्फ्लिक्ट में अनइंटेंशनली स्ट्रेंथन किया गया है हमास को, पैलेस्टीनियन अथॉरिटी को वीक करा गया है वेस्ट बैंक की पोजीशंस के लिए, और इसकी वजह से क्या हो रहा है, बहुत नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ रहा है इसराइल और पैलेस्टीनियन के रिलेशनशिप में। फिर इन्वॉल्वमेंट इसराइल की गाजा में 2003 से ही बेसिकली यहाँ पर 2005 से ही देखा जा रहा था कि इसराइल ने ऑलरेडी वॉलंटरी गाजा को छोड़ दिया था डिसएंगेजमेंट करके प्लान को, लेकिन जो इजरायली प्राइम मिनिस्टर हैं ओवर आज के जो हैं, उन्होंने बोला है कि Israeli will have an overall security role in Gaza indefinitely. तो ये सब चीज़ें क्या करेंगी, इस तरह की स्टेटमेंट्स आग भड़काएंगी ना। फिर उसके बाद है रीजनल इंस्टेबिलिटी की दिक्कत। देखो सऊदी अरेबिया ने कई सारी बातों को सस्पेंड किया, नॉर्मल टाइज करने की बिल्कुल भी नहीं सोची इसराइल के साथ। बहरीन में basically is recalled its ambassador from Israel. फिर बोलिविया ने भी यहाँ पर ऑफिशियली इनके साथ टाइज कर लिए। इसके साथ साथ इसराइल का टाइज आपके इजिप्ट के साथ, जॉर्डन के साथ, कई अरब कंट्रीज़ के साथ होने लग गया। समझ रहे हो आप, उन्होंने वहाँ पे रिलीज़ कर दिए होस्टेजेस, प्रिजनर्स ऑफ वॉर को भी, तो इससे उनके रिलेशन में स्ट्रेंथन बना। फिर इकोनॉमिक इम्पैक्ट की तरफ अगर आप चलोगे तो देखो भाई इस पूरे कॉन्फ्लिक्ट का सारा का सारा देखो दिक्कत कहाँ बढ़ती है। इस, इस तरह के अब देखो रशिया यूक्रेन खत्म नहीं हुआ था, इसराइल हमास फिर आ गया, तो इससे ग्लोबल एंड रीजनल इकोनॉमीज को बहुत इम्पैक्ट पड़ता है। पैंडमिक हमने देखा, हमने उसकी वजह से इन्फ्लेशन देखा, हमने यूक्रेन वॉर की वजह से देखा, तो इसी एक और उसमें प्लस कर दिया जाएगा, इससे और इन्फ्लेशन बढ़ेगा, तो ग्लोबल जो कमोडिटी मार्केट्स की हैं उससे आपके एस्केलेट हो जाएंगे ऑयल प्राइसेस और ज़्यादा बढ़ जाएंगे। फिर उससे आपकी कमोडिटी मार्केट डिस्टर्ब हो सकती है। जो ट्रेड होता है स्विच कैनाल ट्रेड के थ्रू, वो एक मैरीटाइम रूट है बिटवीन एशिया एंड यूरोप, जिसमें 12% ग्लोबल ट्रेड है बाय वैल्यू, तो उसको इम्पैक्ट पड़ सकता है। उसके बाद एस्केलेशन बेसिकली आना in the entire Middle East, जो उससे आपका जो स्ट्रेट है, आपका हॉर्मुज है, उसका ट्रेड को जेपोर्डाइज कर देता है। इन्वॉल्वमेंट ऑफ ईरान, जो इन्वॉल्वमेंट है ईरान की ट्रेड में डिस्टर्ब करने की लैंडलॉक सेंट्रल एशिया को, ये एक पॉसिबल प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है। उसके बाद फूड सप्लाई की बात आती है कि जो फर्टिलाइजर्स हैं, मूवमेंट है इसराइल के पोर्ट से, Ashdod accounts for 3% global potash supply, ठीक है। एस्केलेशन में भी ग्रेट टू ग्रेटर आपके फूड इनसिक्योरिटी कर सकती है, पुअर कंट्रीज़ के लिए फूड सप्लाई एक बहुत बड़ी समस्या बन सकती है। ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस तो आप देख ही रहे हो, कितने सारी डेथ हो रही है, कितने सारे इन्फेंट बच्चे छोटे छोटे पैदा ही हुए थे, उनकी कितनी सारी डेथ हो गई है। लाइफ थ्रेटनिंग है, शॉर्टेजेस हैं, बहुत दिक्कत हो रही है वहाँ के लोगों को, वहाँ आसपास की टेरिटरी से वो भाग भाग के कहाँ जाएँ। उसके बाद इंडिया पे इसका डायरेक्ट इम्पैक्ट क्या होगा, सबसे पहला इम्पैक्ट हमारी इकॉनमी को धक्का पहुंचेगा, हमारा जो इंडिया के साथ जो एक्सपोर्ट चलता है इसराइल का, वो अफेक्ट कर जाएगा। इजरायली जो पोर्ट्स हैं वो सब डिसरप्ट होंगे, तो आपके पेट्रोकेमिकल्स, ऑयल मार्केटिंग, सारा का सारा पेंट, पैकेजिंग, टेक्सटाइल केमिकल्स आपके वहीं से आते थे, वो सारा जाता था वहीं से, उसी रास्ते से आप सारा का सारा वो इम्पैक्ट करेगा।
इन सारी इंडस्ट्रीज़ को बहुत इम्पैक्ट पड़ेगा। फिर जियो स्ट्रैटेजिक नॉर्मलाइजेशन में दिक्कत हो जाएगी। नॉर्मलाइजेशन अभी अरब कंट्रीज़ के साथ बड़ा यूनिक अपॉर्चुनिटी थी। देखो इससे इंडिया को भी ये फ़ायदे होते हैं, global and economic position strengthen होती है इंडिया की भी। फिर कनेक्टिविटी जो रूट बन रहा था अच्छा खासा India Middle East economic corridor, इससे आपको क्या कई सारी चीज़ें यहाँ पर आपकी क्रिएट होती है, कॉरिडोर क्रिएट हो रहा था, जैसे एनर्जी का, कॉमर्स का, डेटा का, कितना आराम से UAE, India, Saudi Arabia, Jordan, Israel, Europe के बीच में एक अच्छा खासा फैसिलिटेट हो रहा था और वो उससे आपकी कनेक्टिविटी एफर्ट पर आपके असर पड़ सकता है इंडिया के। तो कंक्लूडिंग लाइन में बोला है कि मीडिएशन कराना बिटवीन इसराइल एंड हमास वो फुल्ली एड्रेस नहीं करेगा इस कॉन्फ्लिक्ट को। यहाँ पे ज़रूरत क्या है कि जो इमीडिएट क्राइसिस है पैलेस्टीनियन रिफ्यूजीज़ का, स्टेटस ऑफ यरूशलेम को लेकर, वो बहुत ज़रूरी है कि सुधारा जा सके। तो सक्सेस हमारी डिपेंड करेगी पार्टीज़ की विलिंगनेस इस पर डिपेंड करेगी कि हम नेगोशिएशंस करें इंटरनेशनल एक्टर्स के साथ और एक नया कुछ ऐसा लेकर आएँ जिसमें हमारे इमीडिएट प्रॉब्लम्स को रिजॉल्व करें, जो मुद्दे बहुत समय से चले आ रहे हैं। क्योंकि अगर ये कोई चीज़ गाइस पिचहत्तर साल जिसके पीछे हम परेशान हैं, उस चीज़ को ठीक करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। अच्छा, उसके बाद आता है आपका योम किप्पुर वॉर के बारे में। देखो attack by Hamas on Israel तो हुआ ही, उसके साथ साथ एक फिफ्टींथ एनिवर्सरी भी थी योम किप्पुर वॉर, जिसको फोर्थ अरब इसराइल वॉर 1973 से कनेक्ट किया गया। 2023 चल ही रहा है। Fiftieth anniversary, sorry guys, fiftieth anniversary थी इसकी, ठीक है। अब योम किप्पुर वॉर क्या है, 1948 में पहला अरब इसराइल वॉर हुआ, ठीक है। इमीडिएटली जब इसराइल ने अपना डिक्लेयर किया कि हम इंडिपेंडेंट हो गए तो उस पर अटैक मार दिया, जितने भी अरब स्टेट थे, पैलेस्टीनियन फैक्शंस थे, सबने अटैक मार दिया इन पर। इन दिस वॉर इसराइल को गेन हुआ कुछ लार्ज पोर्शन ऑफ टेरिटरी, क्योंकि इसराइल जीत गया था, सारे के सारे छोटी सी जगह है लेकिन सब वेस्ट एशियन को दिखा दिया था कि वी आर इजराइलियंस, ठीक है। उसके बाद 1956 में सेकंड अरब इसराइल वॉर हुई, स्विच वॉर हुआ जिसको कहते हैं, इसराइल यूके फ्रांस के बीच में हुआ। एक तरफ ये सब थे, एक तरफ you Egypt था। तो यहाँ पर डिक्लाइन हुआ, ब्रिटिश एंड फ्रेंच इन्फ्लुएंस खत्म होता चला गया, यूएसए एक इन्फ्लुएंशियल पावर बन गया। फिर थर्ड ऐसे ही आपके कुछ दिनों बाद तो आपकी थर्ड इजरायली वॉर 1967 में, कुछ सालों के बाद, फिर ऐसे ही होता रहा। तो उनकी फिर वॉर एक फोर्थ इजरायली अरब इजरायली वॉर था, अक्टूबर 1973 में हुआ था। इसमें अरब नेशंस इजिप्ट सीरिया इंक्लूडेड थे, कोऑर्डिनेटेड एफर्ट था, attack on basically Israel on Yom Kippur. You Jewish की ना हॉलीडे माना जाता है, होली डे माना जाता है, बहुत पवित्र दिन माना जाता है योम किप्पुर, ठीक है। पर्पस क्या था वॉर का? पर्पस यही था कि भाई किसी भी तरह से जो लॉस्ट टेरिटरीज है इसराइल से वो खींच लो। तो ये सब हुआ, सीज फायर वगैरह फिर कराया गया, यूनाइटेड नेशंस आया बीच में, यूएस ने बहुत सपोर्ट किया इसराइल को, साउथ सोवियत यूनियन यानी कि यूएसएसआर ने इजिप्ट को सपोर्ट किया था, इससे रिलेटेड है। फिर ये बेसिकली यहाँ पर बता रहा है कि देखो सेटबैक क्या हुए इस वॉर के, कॉन्सिक्वेंस ये हुए कि सेटबैक सीरिया को बहुत झेलना पड़ा, कोई पॉजिटिव कुछ निकला ही नहीं। इजिप्ट का जो इजिप्ट का शिफ्ट हो गया टुवर्ड्स यूएस, ठीक है, डेंट पड़ गया इसराइल की इमेज पर, तो ये सारी चीज़ें हुई। तो देखो ये सब होता ही है। अब यहाँ पर ये कह रहा है कि 1978 में भी एक कैंप डेविड अकॉर्ड हुआ था। ये दोस्ती थी किसके बीच की, ये अकॉर्ड से दोस्ती हुई इजिप्ट और इसराइल की, उन्होंने मीडिएट कर लिया था, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें देखो होती चली गई और उसके बाद ये ऑस्लो अकॉर्ड हुआ। तो मतलब ये, ये सारी स्टोरीज में बता रहा है कि अल्टीमेटली कि इसराइल का किस तरह से भी वो अरब से रिलेशन अपने अच्छे ही कर रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर nine between Israel P L O, Palestinian authorities ने भी करा, P L O recognise Israel to based state solution बना दिया, अरब इनिशिएटिव हुआ, अब्राहम अकॉर्ड हुआ बिटवीन इसराइल, यूएई, बहरीन के बीच में, ठीक है, 2020 के अंदर ही। तो ये सारे अकॉर्ड्स वगैरह फाइनलाइज हुए। अच्छा, अब हम चलते हैं सीधा इंडिया कनाडा के रिलेशन पे। देखो इस बार आपने सुना होगा कि जी ट्वेंटी जब हो रहा था तो उस समय हमने कनाडा को ही बुलाया था, कनाडा उसका पार्ट है। तो उसके बाद क्या-क्या ऐसी चीज़ें हुई, कनाडा का कैसे रहा, कैसे रिलेशंस ख़राब हुए, वो सब हम पढ़ते हैं। Why it is in the news. तो कनाडा का जो देखो असर्शन है कि जो इंडियन एजेंट्स हैं वो बहुत ज़्यादा इन्वॉल्व हैं प्रो खालिस्तानी मर्डर में, जिसकी वजह से दोनों एक्टिविस्ट वहाँ के जाग गए और डिप्लोमेटिक स्ट्रेन लगा के चले गए। अच्छा, एक चीज़ आपका और ध्यान रखना कि फाइव आइज इंटेलिजेंस एजेंसी क्या होती है, तो वो भी आप समझ लो। ये क्या होता है आपका, ये इंटेलिजेंस इंटरनेशनल अलायंस है यूएस, यूके और ऑस्ट्रेलियन कनाडा के बीच में, न्यूजीलैंड के बीच में। ये basically non political intelligence oversight है, रिव्यू करना, सिक्योरिटी एंटिटीज मेंबर्स को, ये सब चेक करते हैं। अब देखो हुआ क्या, कैनेडियन जो प्राइम मिनिस्टर था उसने इंडिया को एक्यूज़ करा, उसने कहा कि भाई आपने हमारा जो मर्डर किया है हरदीप सिंह निज्जर का, सिख सेपरेटिस्ट लीडर था, आपने ब्रिटिश कोलंबिया में उसको मारा है, कनाडा इन जून 2023। फिर ये सारी चीज़ें फाइव आइज इंटेलिजेंस में शेयर हो गई। तो याद रखना आपके पेपर में आ सकता है फाइव आइज में कौन कौन सी कंट्रीज हैं, US, UK, Australia, Canada and New Zealand. अब ये शेयर हुई तो एलिगेशन लगाया गया, was consider the basis of such allegation by Canada, and subsequently Canada ने followed by India expelled each other diplomat, उन्होंने तोड़ दिए। फिर इंडिया ने भी फर्दर क्या किया, वीज़ा सर्विसेज को हटा दिया, सस्पेंड कर दिया कि भाई सेफ हेवन फॉर टेररिस्ट बन रहा है, ये विड्रॉ कर दो। कैनेडियन डिप्लोमेट्स को भी हटा दिया। कनाडा ने क्रिटिसाइज़ किया इंडिया की डिमांड को कि भाई वियना कन्वेंशन को लिए तो वो कर रहे हैं, ब्रीच कर रहे हैं, तोड़ रहे हैं। अब वियना कन्वेंशन डिप्लोमेटिक रिलेशंस में 1961 में साइन हुई थी, 1964 में फोर्स में आई थी। इंडिया भी इसका मेंबर है, 193 मेंबर्स है इसके पार्ट में। ये करता क्या है, प्रिविलेज देता है डिप्लोमेटिक मिशन में, लीगल बेसिस बनाता है डिप्लोमेटिक इम्यूनिटी। अब इंडिया कनाडा के रिलेशंस में यहीं से थोड़े से दिक्कतें आनी शुरू हो गई। तो कनाडा ने साफ तौर पे बोला कि भाई हम ब्रीच कर रहे हो, तो इंडिया ने डिफेंस में बोला कि भाई हम तो एक इक्वल डिप्लोमेटिक रिप्रेजेंटेशन कर रहे हैं, आपका आर्टिकल नहीं पढ़ा आपने कन्वेंशन का, आर्टिकल 11.1 जो आपके वियना कन्वेंशन में दे रखा है। तो इंडिया कनाडा के रिलेशंस में यहाँ वो बात कर रहा है कि बाईलेटरल आपके रिलेशंस हैं ये, जो आपके डेमोक्रेटिक वैल्यूज़ को, मल्टीकल्चरल वैल्यूज़ को, मल्टी एथनिक वैल्यूज़ को, strong people to people contacts हैं आपके, फिर क्यों इतने गड़बड़ है।
देखो बहुत टाइम से ही आप देखो पूरा का पूरा पंजाब हमारा, हम देखते हैं पंजाबी पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा है कनाडा में। कनाडा एक बहुत बड़ा इंडियन डायस्पोरा से भरा पड़ा है, like more than three percent of the total Canadian population लगाओ उससे आप। बायलैटरल ट्रेड हमारा यहाँ पर dollar nine point nine billion तक होता है सर्विसेज में। और हमारा साइंस एंड टेक्नोलॉजी कोऑपरेशन भी अच्छा है, हम अच्छा खासा रिसर्च एंड डेवलपमेंट पे इस पर यहाँ पर काम करते हैं। इंडिया कनाडा की बहुत अच्छे स्पेस साइंसेज कोऑपरेटेड कोऑपरेशन है। अंतरिक्ष हमने कमर्शियल आर्म जो हमारी इसरो की है वो लॉन्च हमने कई सारे नैनो सैटेलाइट्स करे हैं कनाडा में। हमारा सिविल न्यूक्लियर एग्रीमेंट 2010 में हुआ था, जिससे हमने यूरेनियम जो कनाडा प्रोवाइड करता है इंडिया को न्यूक्लियर रिएक्टर्स के लिए। इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन दस परसेंट पार्टिसिपेटिंग इंटरेस्ट देती है L N G project in British Columbia. तो कह रहा है कि इतने सारे चीज़ें होने के बाद स्ट्रेटेजिक कॉपरेशन आपके बीच में है, लेकिन आपने एक्नॉलेज कर दिया कनाडा का जो इंडो पैसिफिक पॉलिसी है वो एक्नॉलेज करती है चाइना का डिसरप्टिव ग्लोबल पावर, और इंडिया को एक क्रिटिकल पार्टनर बताया, उसने कोलैबोरेशन करा है हमारे साथ। लेकिन हमारे साथ कुछ चैलेंजेस हैं। सबसे बड़ा चैलेंजेस है हमारे साथ हिस्टोरिकल लेगेसी। ये जो ड्यूरिंग कोल्ड वार जो आपका था ना कनाडा, वो नाटो का फाउंडिंग मेंबर है, यानी कि नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन का मेंबर है। इंडिया प्रोस्यूट करता है पॉलिसी ऑफ नॉन अलाइनमेंट, तो यानी कि हिस्टोरिकली ही आपके कहीं ना कहीं डिफरेंसेस दिखते हैं। फिर कनाडा जो है उसने प्लेबिसाइट करना करवाया था, एंडोर्स किया था प्लेबिसाइट पर, which ran counter to India's interest. ठीक है, प्लेबिसाइट को क्यों आप कर रहे हो, आप ये क्यों नहीं कह रहे कि इंडिया का ही पार्ट है, प्लेबिसाइट को आप इतना वो दे रहे हो, तवज्जो दे रहे हो। फिर इंडिया का जो न्यूक्लियर टेस्ट नाइनटीन नाइन्टी एट के बाद हुआ, उसमें भी कनाडा टेम्परेली होल्ड करना चाहता था nuclear cooperation with India. Canada का जो इमाइग्रेशन सिस्टम है उसमें आपका इंडिविजुअल जो कंटेंशियस पास्ट रिक्वायर सिटीजनशिप वगैरह जो कर रहे हैं, उसमें भी कई सारी ऑब्स्टेकल्स हैं बायलैटरल रिलेशंस वगैरह को लेकर। डोमेस्टिकली जो पॉलिटिकल फैक्टर्स हैं, जैसे कि करंट कोलिशन गवर्नमेंट है कनाडा की, उसकी जो अलायंस बन रहे हैं प्रो खालिस्तानी गवर्नमेंट्स के साथ, वो हमें थोड़ा सा बड़ा टेंशन देते हैं। थोड़ा सा क्या देखो इतनी सारी चीज़ें हो गई उसके पीछे। इकोनॉमिक कोऑपरेशन यानी कि जो कॉम्प्रिहेंसिव इकोनॉमिक पार्टनरशिप अग्रीमेंट है सभी कंट्रीज़ के बीच में, वो बहुत पेंडिंग पड़ा हुआ है। इंडिया का डोमेस्टिक अफेयर्स बड़ा मेडलिंग करता है। हमारा फार्मर प्रोटेस्ट हुआ इंडिया में, कैनेडियन पीएम एक्सप्रेस कर रहे हैं भाई, सपोर्ट दे रहे हैं फार्मर्स को। कह रहे मतलब आप तो हमारे एकदम उल्टा ही चल रहे हो, हमारी गवर्नमेंट को बिल्कुल आप तो तहस नहस कर देना चाहते हो हमारी गवर्नमेंट को, हमारे डोमेस्टिक इशूज़ में आप दखल अंदाजी करते हो अल्टीमेटली। फिर पॉजिटिव इम्पैक्ट क्या है क्राइसिस का? देखो स्ट्रैटेजिक है, सबसे पहला स्ट्रैटेजिक है, वेस्टर्न कंट्रीज़ का रिस्पॉन्स है ऑनगोइंग टेंशन को लेकर रिस्ट्रेन करने को। इंडिया एक वाइटल काउंटर बैलेंस चाइना को कर सकता है और ओवरशैडो कर रहे हैं स्ट्रैटेजिक इंटरेस्ट कनाडा के। तो उसके बाद इकोनॉमिक में आप उसके बाद बोला कि इकोनॉमिकली आप डिस्ट्रप्शन तो देख ही रहे हो, बायलैटरल ट्रेड होगा, ख़राब होगा, फर्दर डिले होगी चीज़ों में, डायस्पोरा का कनेक्शन जो अच्छा खासा है हो सकता है वो बिगड़ जाएगा, स्ट्रेन पड़ जाएगा उस पर भी। तो आपको करना ये चाहिए कि आप डिप्लोमेसी खेलो सबसे पहली बात। तो पहला स्टेप ही आपका यही है, अपने रिलेशंस को सुधारो, करंट एस्केलेशंस को बहुत ज़्यादा बढ़ने मत दो, क्योंकि अल्टीमेटली आपका जो स्टेटस क्यो है वो सब बिगड़ जाएगा। फिर डायस्पोरा के रिलेशंस को भी तो मैनेज करना है आपको, आप असेस करो उनको, क्यों पॉलिटिकली चीज़ों में घुसाए जा रहे हो आप। फिर रिस्पॉन्सिबल फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन होना चाहिए, ऐसा ना हो कि आप कुछ भी बोल के चले जाओ।
उसके बाद कोऑपरेशन हो, काउंटर टेररिज्म हो, तो उसको आप दोनों मिलकर मुक्ति पाओ ना उससे। तो इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट कि एक नया फ्रेमवर्क ऑफ कोऑपरेशन हो जो कि प्रैग्मेटिक हो, म्यूचुअली बेनिफिशियल हो, ताकि आपका ट्रेड एनर्जी दोनों पर कोई हैम्पर ना पड़े, आप अच्छा बूस्ट कर पाओ। तीसरा गाइस आर्टिकल आज हम बात करने वाले हैं, इसमें देखो सात टॉपिक है। In this video will complete three, rest four will complete in the next video, part two में कर लेंगे। आज हमारा इस वाले में टॉपिक में इंडिया साउथ कोरिया के रिलेशनशिप के बारे में। देखो इंडिया और साउथ कोरिया के डिप्लोमेटिक रिलेशंस को 2023 में 50 साल हो गए, यानी कि गोल्डन जुबली है। तो इंडिया साउथ कोरिया के रिलेशंस की अगर बात करें तो सिविलाइजेशनल लिंकेज है हमारा, क्योंकि अकॉर्डिंग टू समयुग यूसा हेरिटेज हिस्ट्री है थ्री किंगडम्स की, बेसिकली थर्टीन सेंचुरी टेक्स्ट था ये, बेसिकली वहाँ से लिया गया है कि प्रिंसेस सूरी रत्ना थी अयोध्या में, वो मैरिज करती हैं किम किम सुरो से in the year forty eight A D Korea में। देखो बहुत पुराना हमारा इनका सिविलाइजेशनल रिश्ते हैं। बुद्धिस्ट मॉन्क जो थे, जो वो होंग जियो थे बेसिकली, उन्होंने इंडिया में विजिट करा, डॉक्यूमेंट करी, एक ट्रेवलॉग लिखा पूरा का पूरा, pilgrimage to the five kingdoms in India. फिर रविन्द्रनाथ टैगोर जी थे, वो अपनी पोएम्स में लैम्प ऑफ द ईस्ट बोलते थे, सेलिब्रेट करते थे कोरियन रिच हिस्ट्री को, ब्राइट फ्यूचर को उनके। तो हमारी तरफ से भी था, उनकी तरफ से भी हमारा काफ़ी अच्छा रिलेशन रहा है। अब इंडिया का role after second world war क्या रहा? जब 1939 से 1945 तक सेकंड वर्ल्ड वॉर खत्म हो गई तो इंडिया का क्या रोल था वर्ल्ड वॉर टू के बाद? लीडरशिप हमने करी, हमने यूनाइटेड नेशंस का जो कमीशन था कोरियन इलेक्शन 1947, वहाँ पे लीडरशिप हमने करी। हमने स्पॉन्सर करा कि कोरियन वॉर का सीज फायर हो जाए 1953 में, हमने वहाँ पे भी रेजोल्यूशन निकाला। हम इंडिया की चेयरमैनशिप भी करके आए आपके न्यूट्रल रिपार्टेशन कमीशन में भी। हमने कहा भाई ह्यूमैनिटेरियन इश्यूज को ख़त्म किए जाएँ, इस तरह के क्राइसिस ना झेले जाएँ। फिर डिप्लोमेटिक रिलेशंस हमारे इनके साथ थे। 1973 के अंदर आप ये लगा लो कि भाई हमने फॉर्मल डिप्लोमेटिक रिलेशंस बनाए, अपग्रेड करा हमने स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप को। इंडिया की एक्ट ईस्ट पॉलिसी भी इसीलिए, और यहाँ पे साउथ कोरिया हमारा बड़ा साथ देता है, कोऑपरेट करता है हमारे साथ, हमारे साथ करके अलाइन करके रीजनल प्रायोरिटीज़ बनाता है South Korea. New South Korean southern policy है उसके साथ। इंडिया आसियान के रिलेशंस भी इससे हमारे और अच्छे हो जाते हैं। और उसके साथ हमारा इकोनॉमिक एंड ट्रेड रिलेशन इससे बहुत अच्छा है। कॉम्प्रिहेंसिव इकोनॉमिक पार्टनरशिप अग्रीमेंट हम 2009 से ही कर रखा है। उसके बाद कोरियन प्लस है जिसमें हम इनिशिएटिव लेते हैं कि भाई कोरियन इन्वेस्टमेंट इंडिया में ज़्यादा से ज़्यादा हो। फिर टू कोर्ट ने आपका कमेंट्स करते हैं fifty billion US dollars by twenty thirty. तो स्ट्रेटेजिक कन्वर्जेंस भी है, बहुत सपोर्ट करते हैं रूल बेस्ड आपके इंडो पैसिफिक में कंसर्न्स लेना, ये सारे के सारे चाइना का राइज, ये सारी चीज़ें। 2018 में इंडिया ने इंडोर्स करा वैंकूवर डायलॉग ताकि हम नॉर्थ कोरियन न्यूक्लियर प्रोलिफरेशन को ख़त्म कर सकें। तो कोरियन इंडो पैसिफिक स्ट्रेटजी है, इंडिया को वो की मेंबर मानते हैं। डिफेंस एंड सिक्योरिटी कॉपरेशन में डिफेंस पॉलिसी डायलॉग हुआ 2013 में किया गया, टू प्लस टू डायलॉग हमने शुरू कर दिए। फिर कल्चरल में अगर आपको सारंग फेस्टिवल इंडिया का है, कोरिया का, हर साल ऑर्गेनाइज करा जाता है, डाइवर्स कल्चर्स को दिखाता है। इंडियन डायस्पोरा यहाँ पर कहता है कि बहुत सारे जो इंडियन स्कॉलर्स हैं वो post graduate PhD programmes Korea में करते हैं। प्रोफेशनल्स IT के जो हैं वहाँ पे जाकर वो रहते हैं, काम करते हैं शिपिंग इंडस्ट्रीज़ में, ऑटोमोबाइल्स में। यहाँ पर बहुत माइग्रेशन है टू कोरिया। लेकिन हमारे इनके रिश्ते में कुछ खटास भी है। सबसे बड़ा चैलेंज हमारे साथ होता है जोग्राफिकल गैप होना। देखो जोग्राफिकल डिस्टेंस की वजह से हमारा इंटरेक्शन अच्छे से नहीं हो पाता, नियर बाय रीजन्स तो है नहीं।
फिर डिलेड स्ट्रेटेजिक कोऑपरेशन हो जाता है, यानी कि कोल्ड वॉर की राइवलरी के बाद जो हमारा इंटरेक्शन है इनके साथ थोड़ा नेवरदलेस भी हम पॉलिसी परस्यू कर रहे हैं नॉन अलाइनमेंट वाली, ये मेंटेन करते हैं बैलेंस बिटवीन द रिलेशन अपने बोथ आपका साउथ कोरियन एंड नॉर्थ कोरियन वाला। उसके बाद यहाँ पर ना एक lack of strong political talent की लिमिटेड कम यहाँ पर एक कर देता है हमारे रिश्तों को। साउथ कोरिया का जो अलाइन रहता है यूएस के साथ वो थोड़ा सा हमारे साथ दिक्कत करता है हमारी रीजनल पॉलिसीज़ में, स्टिल डेवलप कर रहे हैं अभी हम देखते हैं आगे क्या होता है। फिर इंडिया में ट्रेड डेफिसिट है हमारा, क्योंकि टेक्निकल ट्रेड बैरियर्स हैं, बहुत ज़्यादा हाईएस्ट इम्पोर्ट ड्यूटी लगाई जाती है, तो अराउंड आप समझ लो एट बिलियन डॉलर्स हैं जहाँ की इतना सारा हमारा ट्रेड डेफिसिट पड़ा हुआ है, तो कैसे हम कहें कि बहुत अच्छे हैं, है ना। तो वे हेड में ये बोल रहा है कि सबसे पहले आप सिस्टमेटिक कोऑपरेशन की तरफ ध्यान लगाओ, South Korea along with New Zealand Vietnam participate करें, ये भी क्वाड को ज्वाइन करें। जैसे क्वाड का मेंबर अभी कौन कौन है आपकी चार countries, Australia, India, Japan, US. तो इसमें कह रहा है कि साउथ कोरिया को भी लाओ, न्यूजीलैंड को भी लाओ, वियतनाम को भी लाओ, इंडो पैसिफिक एनर्जीज को इनको भी इकोनॉमिक एक्सपर्टीज मिले, क्वाड प्लस बनाओ आप, इसमें इनको बुलाओ। डीपन करो अपने इकोनॉमिक एंड टेक्नोलॉजिकल कोऑपरेशन, यानी कोरिया का जो एजिंग पॉपुलेशन है, टेक्नोलॉजी है, उसकी जैसे इन इंडिया की यूथफुल पॉपुलेशन के साथ उसको कंबाइन कर दो तो एक बड़ा अच्छा मैन्युफैक्चरिंग हब बन सकता है आपका। तो स्टार्टअप टेक्नोलॉजी जो आपके ड्राइव एंड सर्विसेज हैं, डिजिटल ट्रेड है, सेमीकंडक्टर्स हैं, इनका कोलैबोरेशन करके एक सुंदर सा वो एक क्रिएट हो जाएगा इकोनॉमिक टेक्नोलॉजी कॉपरेशन। फिर एक मैरीटाइम सिक्योरिटी को स्ट्रेंथन करने की ज़रूरत है, तो ज्वाइंट हडार सब एक्सरसाइजेज हैं, काउंटर करना पायरेसीज को, रीजनल सिनर्जीज पे काम करना। तो आसियान में दोनों नेशन जो डायलॉग पार्टनर्स हैं वो सारे के सारे इस पे फाउंडिंग मेंबर्स हैं। मल्टीलेटरल कोऑपरेशन की ज़रूरत है, तो मल्टीलेटरल जो फोरम्स हैं आपके, आयोरा है, आसियान है, सब पे अपना मिल के कुछ अच्छा सा निकालो, कोलैबोरेट करो, थर्ड कंट्रीज मिल के सारा काम करें। सप्लाई चेन रेजिलियंस पे काम करने की ज़रूरत है, डीकार्बनाइजेशन पे करने की ज़रूरत है, क्लीन एनर्जी पे काम करने की ज़रूरत है। तो कंक्लूडिंग लाइन पे बोला जा रहा है कि अपने बायलैटरल रिलेशंस को इतना स्ट्रॉन्ग कर लो कि स्ट्रैटेजी पार्टनरशिप बन जाए, एक नॉर्मेटिव अप्रोच को से बाहर आते हुए एक रोबस्ट और स्ट्रेंथन एक बायलैटरल रिलेशनशिप क्रिएट करो, ताकि आपकी अच्छी हर तरह की रीजनल स्टेबिलिटी आपकी हो पाए, अच्छे से वर्क टुगेदर वाले जो पॉलिसी है उस पर काम कर पाओ। तो guys this is about the India South Korea relationship. India Maldives and other relationship will do in the next part. ठीक है, thank you so much for listening. Do like, share and subscribe to PM Paathshaala. Share with your friends and share among your friends. Thank you so much. Have a nice day to all.